हमारा हम जो सुश्रुत संहिता उसमें नेक्स्ट चैप्टर पढ़ते हैं 206 नंबर पेज पे 43। इन चैप्टर्स में क्या है, थोड़ा कम ही है पढ़ने को आगे जो अभी आएंगे, इसलिए हम इनको जल्दी खत्म कर रहे हैं। तो 43 जो चैप्टर है vamandravyavikalpvigyaniya है, तो 3 नंबर श्लोक देखिए, वमन द्रव्याणाम फलादीनाम, जो भी वमन द्रव्य हैं उनमें फलादीनाम मदन फलानी श्रेष्ठतमानी भवन्ति, यानी सभी वमन के द्रव्यों में मदन फल को श्रेष्ठ बताया गया है। फिर उसके बाद जो मदन पुष्प, ये क्या अब उसका मान बता रहे हैं कि जो मदन फल के पुष्प है उनका चूर्ण आपको कितना लेना है। फर्स्ट लाइन का लास्ट वर्ड देखिए, चूर्ण प्रकुंचम, यानी जो चूर्ण है मदन फल का जो आप लोगे वो प्रकुंच, प्रकुंच बोलते हैं हम पल को, तो एक पल लेना है, ठीक है। आप यही मात्रा लिख लीजिए, मदन पुष्प चूर्ण मात्रा एक प्रकुंच बोलिए, और सभी फलों में श्रेष्ठ बोला है मदन फल को। फिर 5 नंबर जो श्लोक है इस चैप्टर में देखिए, जो हम पढ़ते हैं कि हमारा जो मदन फल है उसकी संग्रहण विधि क्या है, उसको आपने प्रिजर्व करके कैसे रखना है, तो लास्ट में देखिए इसमें बताया है कि जो आपने मदन फल है उसको ले लिया, फिर उसको कुश आदि से बांध के मिट्टी आदि का लेप लगा के यव तुष इन सब धान्य राशियों में सेकंड लाइन में देखिए अष्ट रात्रों को हाईलाइट कर लीजिए, 8 रात्रि तक आपको क्या करना है, उन ये जो कोई भी धान्य राशि है इनमें डाल के रख देना है उसको। जब वो क्या हो जाए, क्लीन हो जाए, तो उसकी फल पिपली को हाईलाइट कर लीजिए। आपसे पूछेंगे जो मदन फल है उसका प्रयोज्यांग क्या है, तो फल पिपली प्रयोग करते हैं। फल पिपली के जस्ट नीचे वर्ड है अंतर नख मुष्टि को हाईलाइट कर लीजिए। हमें आपको मैं बता दूं, ये जो 5 नंबर जो श्लोक है, हमें क्या है पीजी पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसी चीजें मतलब क्वाली स्मार्ट वर्क करना है ना, तो आपको क्या है कि पूरा ये ना पढ़ के, ये तो आपको पता है हम पंचकर्मा में भी पढ़ते हैं या फिर चरक संहिता में भी पढ़ के आई हैं थर्ड ईयर में, कि जो हमने, अ, जो मदन फल है उसके फल लिए, मदन फल जो लिया है हमने, उसके बाद उसको हम क्या करते हैं, कुश आदि से बांध के मिट्टी का लेप लगा देते हैं। फिर उसको जो कोई भी धान्य राशि है उसमें टाइम याद रखना है 8 रात्रि तक। तो आप 5 नंबर जो श्लोक है इसकी यहीं लिख लीजिए, अष्ट रात्रि तक रखना है आपने। 8 रात्रि तक आप इसका क्या करते हो, संग्रहण करते हो। फिर उसके बाद उसका क्या, जब वो संग्रहण कर लेंगे, जब वो थोड़ा मृदु हो जाएंगे तो फल पिपली उसकी निकाल लेनी है। तो इसका प्रयोज्यांग आप यहीं लिख लीजिए, प्रयोज्यांग है फल पिपली। फल पिपली को निकाल के उसको दधी मधु इन सब में मर्दित करके सुखा के फिर उसको यूज कराना है पेशेंट में। तो कितना यूज कराना है, अंतर्नख मुष्टि। तो 5 नंबर जो ये श्लोक है इसमें से आपको 3 चीजें याद रखनी है। एक तो यूज क्या करें, फल पिपली कितनी मात्रा में, अंतर्नख मुष्टि, और उसका संग्रहण कितने द्रव्य कितने दिन तक हम धान्य राशि में रखते हैं, तो 8 रात्रि। ये आपको याद होना चाहिए। अगर आप साइड में ही लिख लेते हो तो एकदम आपको क्लियर याद रहेगा, बहुत जल्दी पढ़ा जाएगा उससे, बस ये मतलब है रखने का। तो सबसे पहले वमन द्रव्य में सबसे श्रेष्ठ मदन फल है, चूर्ण उसका प्रकुंच मान में लो, 8 रात्रि तक रखना है, फल पिपली लेनी है, अंतर्नख मुष्टि प्रमाण है, that's it.
फिर आपका छह नंबर जो श्लोक है हमारा, इसकी हिंदी देखिए, जो हिंदी का फर्स्ट पैराग्राफ है उसमें नीचे से ऊपर वाली लाइन में लास्ट में, यदि पित्त कफ के स्थान में चला गया हो तो धूप में रखे हुए मदन फल की मज्जा के चूर्ण को जीवंती कषाय के साथ पिलाएं। इसका लास्ट लाइन देखिए हिंदी की छह नंबर श्लोक की, मदन फल के ये इकतीस योग हैं, आप यहीं पर लिख लीजिए, मदन फल के थर्टी वन योग बताते हैं आचार्य जो हमारे Sushruta हैं वो, मदन फल के थर्टी वन प्रयोग। आचार्य Charaka ने पूरे जो मदन फल है हमारे उसको तैतीस योग बताए हैं, वन थ्री थ्री, ये बोलते हैं थर्टी वन, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमारा आता है, आप जो फोर्टी फोर नंबर चैप्टर निकाल लीजिए, virechandravyavikalpvigyaniya। पांच नंबर श्लोक बहुत इंपॉर्टेंट है, अरुणाभम त्रिवृत मूलम श्रेष्ठम मूल विरेचने, यानी आपसे पूछेंगे मूल विरेचन जो होती है, यानी जिन द्रव्यों का विरेचन के लिए आप मूल यूज करते हो उनमें सबसे बेस्ट है अरुणाभ जो त्रिवृत है वो, तो इसको हाईलाइट कर लीजिए। I repeat, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत बार पूछा जाता है आपसे, आपको क्वेश्चन पहचानना है। जैसे आपको पता है कि जो विरेचन है उसमें श्रेष्ठ हमारी त्रिवृत को बोलते हैं, ठीक है, त्रिवृत श्रेष्ठ होती है, लेकिन आपको क्वेश्चन ये देखना है पूछा क्या, आपसे पूछेंगे कि फल विरेचनों में सबसे श्रेष्ठ है, वहां पे त्रिवृत नहीं जाएगा आंसर, वहां पे हरितकी आएगा, क्योंकि ये Sushruta के अकॉर्डिंग पूछा जाएगा। तो अगर हम बात करें मूल विरेचनों में सबसे श्रेष्ठ कौन है, तो हमारी अरुणाभ त्रिवृत है। त्वचा विरेचनों की बात करें, त्वचागत जिनसे विरेचन कराया गया है, जिनकी त्वचा यूज करते हैं हम, तो तिलवक है। फलों की अगर हम बात करें तो हरितकी श्रेष्ठ है। तेल में एरंड तेल श्रेष्ठ है। अगर स्वरस की बात करें कि स्वरस मतलब जो स्वरस विरेचन द्रव्य है उनमें कौन सा, किसका स्वरस सबसे श्रेष्ठ है, तो कारवेल्लक का। और अगर हम दुग्ध की बात करें तो सुधा पेय यानी जो स्नूही है उसका क्षीर, उसका दुग्ध जो है वो दुग्ध विरेचनों में सबसे श्रेष्ठ माना गया है। फिर आप देखिए आठ नंबर जो श्लोक है उसका फर्स्ट वर्ड त्रिवर्णक लिखा है ना, त्रिवर्णक को हाईलाइट कर लीजिए, यानी त्रिजात को हम बोलते हैं त्रिवर्णक। क्या होते हैं त्रिजात हमारे? त्वक, ऐला और पत्र। त्वक, ऐला और पत्र। त्वक हमारी दालचीनी है, ऐला मतलब इलायची और पत्र का मतलब होता है तेज पत्र। फिर आप सीधे आ जाइए 45 नंबर श्लोक पे, पेज नंबर 212। 45 नंबर जो श्लोक है उसका फर्स्ट वर्ड देखिए, षड रात्रात सप्तरात्राद वा, जहां पे लिखा है छह रात या सप्तरात, और इसके जस्ट नीचे लिखा है सौवीर संधानक। तो इन तीन वर्ड को हाईलाइट कर लीजिए, षड रात्रात, सप्तरात्रात और इसके जस्ट नीचे लिखा है सौवीर संधान। तो आपसे पूछेंगे तुषाम्बु या जो सौवीरक होता है, यहीं पे लिख लीजिए, क्वेश्चन लिख लीजिए, तुषाम्बु व सौवीरक की संधान कितनी रात्रि में हो जाता है।
चाहे आपसे पूछे तुषाम्बु यानी सोवीरक या सोवीर ही बोलते हैं हम, संधान हो जाता है, उसका आंसर क्या है? षड रात्रात सप्तरात्रात, यानी छह रात्रि में या फिर सात रात्रि में हमारा क्या हो जाता है, सोवीर या तुषोदक जो होता है तुषाम्बु, उसका संधान फर्मेंटेशन हो जाती है। फिर हमारा 58 नंबर श्लोक की सेकंड लाइन देखिए आप 213 पेज पे 58 में, त्रिवृद अष्ट संज्ञको अयम प्रशस्तम पित्त रोगिणाम, यानी त्रिवृद अष्ट जो ये संज्ञा, अब ये जो ऊपर योग बताई ये हम नहीं पढ़ेंगे, लेकिन आपको याद रखना चाहिए त्रिवृद अष्ट संज्ञा वाला जो ये योग है ये किन के लिए श्रेष्ठ है? पित्त रोगियों के लिए बताया गया है। 62 और 63 नंबर श्लोक है जो अब यहाँ पे जो हरितकी है उसके बारे में बताया गया। हरितकी क्या करती है? हरितक्याम फलम तु अस्थि विमुक्तम दोष विरजितम, यानी जो हरितकी क्या हो, निर्दोष हो, यानी कोई दोष युक्त ना हो, अस्थि रहित उसका फल आपने लेना है और उसका रसायन के रूप में प्रयोग जब आप करते हो। 63 की सेकंड लाइन देखिए, रसायनम परम मेध्यम दुष्ट अंतर्व्रण शोधनम। एक बार पीएचडी में क्वेश्चन आया हुआ है इस प्रकार से, लाइन लिख के दी थी, रसायनम परम मेध्यम दुष्ट अंत व्रण शोधनम, यानी दुष्ट व्रण हो चाहे अंत्यव्रण हो तो उनका शुद्ध करने का काम करती है मेध्य और रसायन तो है ही है। तो ये किसके लिए कहा गया है, चाहे वो ऑप्शन में हरितकी आम्ल की किसी भी तरीके से पूछ सकते हैं, तो ये हरितकी के लिए बोला गया। आप हाईलाइट कर लीजिए 63 वाली लाइन को, रसायनम परम मेध्यम दुष्ट अंत व्रण शोधनम। नेक्स्ट 69 नंबर श्लोक पे आप आ जाइए 214 पेज पे, उसमें जो लाइन है हमारी वातानुलोमनी वृष्य च इंद्रियाणाम प्रसादनी, ये हाईलाइट कर लीजिए। संतर्पण कृतान रोगान प्रायो हंति हरित, यानी संतर्पण की अधिकता से जो भी होने वाले रोग हैं, संतर्पण मतलब कोई व्यक्ति अगर तर्पण करता है, तृप्ति मतलब बहुत ज्यादा खाया जा रहा है, अपने शरीर की तृप्ति करा रहा है, तो उसकी वजह से जो रोग हो रहे हैं, संतर्पण कृतान रोगान प्रायो हंति हरितकी, उनमें हरितकी को अच्छा बोला गया है। विमर्श की सेकंड लाइन में देखिए, वैसे तो हम चरक संहिता में पढ़ेंगे इसको, लेकिन फिर भी आप विमर्श सेकंड लाइन में देखिए, अजीर्णिनो रुक्ष भुजे, जो अजीर्ण पेशेंट है, अजीर्ण है जिसको रुक्ष भोजन जो करता है, स्त्री मध्य विष कर्षिता, स्त्री मध्य इनसे जो कर्षित है, सेव्य न अभ्याम एते, यानी उनको अभ्या का सेवन या हरितकी का सेवन नहीं करना होता, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोलते हैं कि ये जो हमारे 72 लेके 77 नंबर श्लोक है, इसमें विभिन्न जो द्रव्य हैं जैसे आंवला हो गया, बहेड़ा, इनके बारे में अब बात करेंगे। हमें फर्स्ट लाइन में देखिए शीतम आमलकम, हमें पता है आमलक होता है उसका वीर्य क्या है, शीत वीर्य होता है हमारा आंवला।
सेकेंड लाइन में देखिए विभितकम अनुष्णंतु, यानी बहेड़ा जो होता है, बहेड़ा हमारा विभीतक जो है वो ना तो उष्ण है ना वो शीत होता है, ठीक है। हरितकी हमारी उष्ण वीर्य है, आंवला हमारा शीत है और विभीतक अनुष्ण होता है, ना तो शीत है ना उष्ण है। फिर जो चतुरंगुल है, 73 नंबर जो श्लोक है, 73 में चतुरंगुल जो हमारा होता है, अमलतास जो होता है, उसकी संग्रहण विधि बताइए कि उसको आप कैसे प्रिजर्व करोगे। तो चतुरंगुल के लिए बोला है फलम काले समुद्रितम सिक्ताया निधापेत, यानी सिक्ता जो मिट्टी बालू होती है उसमें रखना है आपको कितने सप्ताहम आतपे, यानी एक मतलब एक सप्ताह यानी 7 दिन तक आपको जो अमलतास है उसका फ-, फल जब पक जाए, योग्य टाइम हो जब, तो उसको 7 दिन तक कहाँ बालू में आपको उसको रख देना है। हमने अष्टरात्रि यानी 8 रात्रि तक जो हमारा मदन फल था उसको धान्य राशि में रखा था, लेकिन जो चतुरंगुल है उसको 7 दिन तक यानी एक सप्ताह तक ये रखने को बोलते हैं सिक्ता यानी बालू में। फिर उसकी मज्जा को निकाल के तेल आदि ग्रहण करो। उस तेल का यूज कहाँ करना है, 75 नंबर जो श्लोक है उसमें फर्स्ट लाइन में देखिए तस्य उपयोगो बालानाम यावद वर्षाणी द्वादश को हाईलाइट कर लीजिए। आपसे पूछेंगे जो चतुरंगुल है अगर उसकी मज्जा का आपको तेल प्रयोग करना है तो कितने वर्ष तक के बालकों में करें, तो इस तेल का प्रयोग जो है वो 12 वर्ष तक के बच्चों के लिए कहा गया है। बालानाम यावद वर्षाणी द्वादश, 12 वर्ष तक के बच्चों के लिए इस प्रकार के तेल यानी जो आ, जो आप अमलतास की मज्जा है उसको निकाल के आप तेल जो बनाओगे उसका 12 वर्ष तक के बच्चों को यूज करने को बोला है। 78 नंबर जो श्लोक है अब उसमें सेकंड लाइन में देखिए विरेचना नाम तीक्ष्णा नाम पय सोधम परम मतम। सभी जो विरेचन है उनमें सबसे तीक्ष्ण किसको बोला गया है, पय की अगर हम बात करें सोधम, सोध बोला जाता है तुहर यानी जो स्नुही है उसके लिए आता है ये हम, ठीक है। फिर विमर्श की लाइन देखिए आप, इसके नीचे इसी पेज पे लिखा है सुधा के बारे में कि दो प्रकार की होती है स्नोही, बहुबिष्ट कंटके या मतलब अल्पकंटक वाली या बहुकंटक वाली। तो जो हमारी तीक्ष्ण है अल्पकंटक वाली, प्रवरो बहुकंटक को हाईलाइट कर लीजिए। वैसे हम चरक संहिता में पढ़ेंगे ये, लेकिन यहाँ भी आ रहा है तो एक बार थोड़ा आइडिया हो जाएगा कि है ऐसा कुछ। तो प्रवरो बहुकंटक है जिसमें कांटे बहुत हो, ऐसी स्नोही प्रवर मानी गई है। और फिर इसके जस्ट नीचे देखिए जहां पे खत्म हो रहा है, द्विवर्षात वा त्रिवर्षम वा शिशिरांते विशेषतः। आचार्य चरक बोलते हैं कि जो स्नोही है उसका जब आप क्षीर ले रहे हो, स्नोही क्षीर आप ले रहे हो तो किस तरीके का लेना चाहिए, 2 या 3 वर्ष का जो स्नोही का है प्लांट, 2 या 3 वर्ष का उसका लेना चाहिए। और शिशिरांत, जो शिशिरांत है उस टाइम में, उस ऋतु में आपको क्या करना है, स्नोही क्षीर का प्रयोग करना है। फिर 91 नंबर श्लोक पे आ जाइए सीधे ही। 91 में क्या बताया गया हमारा, क्षीरम रसय कल्कम अथ कषाय शीत श्रितशीतस्ततैव फांटम कल्पा षड्यते। हम आचार्य Charaka के अकॉर्डिंग पढ़ते हैं, हमारी पंचविध कषाय कल्पना होती है, ठीक है, स्वरस, कल्क, श्रित, शीत और फांट। लेकिन जो हमारे Sushruta हैं वो छह प्रकार की बताते हैं, उन्होंने क्षीर को ऐड किया, क्षीर कल्पना बताते हैं, बाकी स्वरस, कल्क जो है वो कषाय यानी श्रित को ही बोलते हैं कषाय, और शीत और फांट ये तो ये बोलते हैं। उत्तरोत्तर हल्के होते जाते हैं, यानी क्षीर को हमारे जो आचार्य Charaka हैं वो क्या बोलते हैं, स्वरस, कल्क, क्वाथ, फिर शीत और फांट, इस तरीके से बोलते हैं। फिर बोलते हैं कि वो यथापूर्वम जो है वो गुण जा वाले ज्यादा होते हैं, तो स्वरस को उन्होंने सबसे गुरु बताया और जो फांट है उस वो सबसे लघु होता है, इस तरीके से बताते हैं। आचार्य Sushruta ने स्वरस से पहले क्षीर को ऐड कर दिया कि रस से भी ज्यादा जो गुरु होता है हमारा वो क्षीर होता है, यानी रस से ज्यादा हल्का स्वरस है, मतलब क्षीर से ज्यादा हल्का स्वरस है, फिर कल्क होता है, उससे हल्का क्वाथ, उससे हल्का शीत, उससे हल्का फांट। सबसे लघु जो है वो फांट को और क्षीर को सबसे गुरु बताया गया है, ठीक है। तो ये हमारा 44 नंबर चैप्टर कंप्लीट होता है।